प्रिस्थितियां बदल भी जाएंगी और कठें भी हो जाएंगी क्योंकि वो खेलेंगे अंडर लाइट्स पिछ एकदम हरी है और इस पे अगर मैं कप्तान होता और टॉस जीतता तो है तो है ज़िए अगर फाइनल तक पहुंचना है तो ये पड़ाव करना पड़ेगा पार सेमी फाइनल ठाम् अधाज अच्छा तो अन्जाम थोड़ा सा बदलाव करने की है कोशिश फास बोलर को बुलाया गया है पाफ ले ओवर्स फील्ड सरकल में बोलिंग टीम को चतुराई से करनी होगी गेंदबाजी इस समझ बूच के छुपा कर डाली ये स्लोर गेंदबाज अनिसली मैंने भी ऐसे बहुत बार चक्मा खला है बल्लेबाज को थोड़ा क्रैंप किया एक और डॉट बॉल गेंदबाज की फील्डर की अच्छी एफट और बड़िया थ्रो भी ऐसा लगता है डाईव लगानी पड़ेगी अगर विकट बचानी है तो अपील में तो दम था लेकिन अमपायर ने नकार दिया विक सिंगल पारी की शुरुवात अच्छे अंदाज गया बड़िया फील्डिंग बल्लेबाज के पास रन लेने का मौकण है चेंज ओफ पेज गती में परिवर्तन फ्लोर गेन पाचों उंगलिया मिलके बन जाती है मुठी और यही काम कर रही है ये टीम मुठ भेड के लिए है तैयार फील्डिंग में है पूरे जाबाज एक और डॉट गेन अब दबाव बढ़ता हुआ बल्लेबाजी की टीम पर फील्डर का बड़िया फ्लो एक दम्स टम्स के उपर विक सिंगल पारी की शुरुवात अच्छे अंदाज में इसे कहते हैं बड़िया फील्डिंग बल्लेबाज एक एक रन के लिए तरस रहे हैं एक और किफायती ओवर गेंदबाजी यूनिट से कप्तान ने मीडियम पेसर को बुलाया है अटैक पर गती में मिशन के साथ चक्मा देने का किया है प्रयास अच्छी स्लोला अटैक इस दे बेस्ट फॉर्म अफ डिफेंस और यही कर रही है फील्डिंग यूनिट बड़िया गेंग कोई रन नहीं अब यह बात तो तैह है कि इंके कोच ने नहीं सिखाया होगा इनको यह शॉट इस बॉल को रोकना मुश्किली नहीं ना मुम्किन है मेरे दोस्ट चीते को बीचे छोड़ दें इतनी तेज भागा यह बल्लेबास जबरदस कोशेश पूरा प्रयास क्या बचा पाए है अपनी विगेट को बहुत आसान सा यह रन आउट और चमक गई है स्टांप्स फील्डिंग यूनिट की मदद के चलते मिली एक बड़ी सफलता पिल्कुल साधारन बल्लेबास जी नेया बल्लेबास आया है क्रीस पर अब उमीद है कि ये टीम की उमीदों पे खरा उतरेगा सूच-बूच के बगड़ा इस गेंद को फील्डर ने एक और बढ़िया गेंद एक बार फिर रन नहीं फील्डर ने जान जोग दिया इस गेंद को रोकने के लिए आज आसानी से रन मिलेंगे नहीं गती में किया परिवर्तन चकमा दिया बल्ले बास को और सबका बढ़िया प्रोदर्शन चेंज आफ पेस का प्लान है फास बोलर को बुलाया गया है अटैक में कहते हैं ना चेंज इस दी ओनली कॉंस्टेंट यहां साइड बदली गेंद बास में ताट वस अ सेटा सही समझ बूच के साथ पकड़ा इस कैच को तौफे में दे गए अपनी विकेट अगर मैंने ऐसा थे अब इन्हें सिरफ अपने बेसिक्स के साथ जुड़े रहना है अगर नीव मजबूत होगी तो इमारत बड़ी खड़ी हो सकती है एक्शन में ज़्यादा बदलाव नहीं लेकिन गेंद की गती में परिवर्त है स्लोर वन सटी गेंद डॉट गेंद विल्डिंग यूनिट का बढ़िया प्रदर्शन अगर जीतना है तो फिर इस मोमेंटम को चालू रखना पड़ेगा चतुराई से की है गेंद बाजी बल्ले बाज को रखा है खामोश एक और डॉट गेंद आज तो बहुत मेहनत मशक्कत करनी होगी बल्ले बाज को क्योंकि रन आसानी से ये फिल्डर देगा नहीं नो फ्लाइंग जोन भूशित कर दीजिए इस मैदान को क्योंकि गेंद गई एक बाज फिर हवा में छे रन फिल्डर भी सिरफ पीछे मुड कर देखेंगे एक छे रन खाते में आज तो बहुत मेहनत मशक्कत करनी होगी बल्ले बाज को क्योंकि रन आसानी से ये फिल्डर देगा नहीं डॉट बॉल के साथ ओवर हुआ समा कप्तान ने मीडियम पेसर को बुलाया है अटैक पर सही ठिकाने पर गेंद बल्ले बाज खामोश दिशा खराब तो दशा खराब दिशा हीन गेंद है वाइड के जरीए एक अतरिक्त रन है फिल्डर ने जान जोग दिया इस गेंद को रोखने के लिए आज आसानी से रन मिलेंगे नहीं बड़िया फील्डिंग बल्ले बाज के पास रन लेने का मौकन है सूझ बूझ के पगड़ा इस गेंद को फिल्डर ने हर डॉट गेंद के साथ प्रेशर बढ़ता हुआ इस बाद बले शोट का प्रेश सबका बड़िया प्रदर्शन की वील्डर ये चेंज आफ पेस का प्लान है फास बोलर को बुलाया गया है अटैक में इसे कहते हैं बड़िया फिल्डिंग बल्ले बास एक एक रन के लिए तरस रहे हैं बल्ले बास के मन में है थोड़ी सी शंका अभी भी है खामोश पांचों उंगलिया मिलके बन जाती है मुठी और यही काम कर रही है ये टीम मुठभेड के लिए है तैयार फिल्डिंग में है पूरे जाबास चतुराई भरा मिश्रन गेंद बास को फिर नहीं मिला रूम खामोश वो है और स्कोर बोर्ड भी पिक्चर परफेक्ट शॉट अब ये शॉट आपको नहीं मिलने वाला प्रिकेट कोचिंग मैनुवल में स्लांग का बहतरीन इस्तमाल और उससे भी बहतरीन शॉट चॉट चॉट आप अटैक इस बेस्ट फॉर्म और यही कर रही है फ्रिल्डिंग उनिट फिल्डिंग उनिट का बढ़िया प्रदर्शन अगर जीतना है तो फिर इस मोमिंटम को चालू रखना पड़ेगा डॉट गेंद के साथ किया ओवर को समाप्त गेंद बास खुश कप्तान ने मीडियम पेसर को बुलाया है अटैक पर गेंद थोड़ी सी गुरानी है और रिवर स्विंग में ये महारती है अच्छी ये इसे कहते हैं बड़िया फिल्डिंग बल्लेबास एक एक रन के लिए तरस रहे हैं खास है ये गेंद बास रिवर स्विंग कराने में महिर है ये गेंद बास पांचों उंगलिया मिलके बन जाती है मुठी और यही काम कर रही है ये टीम मुठभेड के लिए है तैयार फिल्डिंग में है पूरे जाबास सटीक लाइन सटीक लेंथ कठिन सवाल बल्लेबास के पास नहीं था जवाब मिल्डिंग यूनिट का बढ़िया प्रदर्शन अगर जीतना है तो फिर इस मोमेंटम को चालू रखना पड़ेगा एक और डॉट गेंद अब दबाव बढ़ता हुआ बल्लेबाजी की टीम पर आज तो बहुत मेहनत मशक्कत करनी होगी बल्लेबास को क्योंकि रण आसानी से ये फिल्डर देगा नहीं हर डॉट गेंद के साथ प्रेशर बढ़ता हुआ सबका बढ़िया प्रदेशन फिल्डर ये 24 कैरेट खरा सोना है मिड़ान की तरफ बढ़िया ड्राइव लेकिन फिल्डर मौजूद कोई रण नहीं एक्शन में आम स्पीड में कोई बदलाव नहीं लेकिन गेंद आई है थोड़ा सा धी में फिल्डर ने जान जोग दिया इस गेंद को रोखने के लिए आज आसानी से रण मिलेंगे नहीं चलिए देखते हैं कि अपने आखरी स्पेल में क्या कारनामा करते हैं ये गेंद बास अटैक इस दे बेस्ट फॉर्म अफ दिफेंस और यही कर रही है फ्रील्डिंग यॉनिट चेंज ओफ पेज गती में परिवर्तन फ्लोर गेंद सूझ बूझ के बगड़ा इस गेंद को फिल्डर ने चतुराई से की है गेंद बासी बल्ले बास को रखा है खामोश एक और डॉट गेंद राउंड दस टंक्स जानी का किया है फैसला रोचक होगा इनका ये निरने पिछ में थोड़ी सी मदद मौझूद है और गेंद बास के हाथ में रिवर्स फिंग का जादू है बढ़िया गेंद बासी इस बॉल को रोखना मुश्किली नहीं ना मुमकिन है मेरे दोस्ट रोखने की कोशिश कोशिश ना कामियाब एक और चार बढ़िया फील्डिंग बल्ले बास के पास रन लेने का मौकन है एक और बढ़िया गेंद एक बार फिर रन नहीं ओवर की आखरी गेंद दे कर गई है चौका बल्ले बाजी टीम के लिए एक बढ़िया ओवर अच्छी रिवर स्विंग मिली इस गेंद पर बढ़िया फील्डिंग बल्ले बास के पास रन लेने का मौकन है सटी गेंद डॉट गेंद खास है ये गेंद बास रिवर स्विंग कराने में माहिर है ये गेंद बास सूजबूज के बगड़ा इस गेंद को फील्डर ने है चतुराई भरा मिश्रन गेंद बास को फिर नहीं मिला रूम खामोश वो है और स्कोर बोर्ड भी कती में मिश्रन के साथ चकमा देने का किया है प्रयास पांचों उंगलिया मिलके बन जाती है मुठी और यही काम कर रही है ये टीम मुठभेड के लिए है तैयार फील्डिंग में है पूरे जाबास सठीक लाइन सठीक लेंद कठिन सवाल पल्ले बास के पास नहीं था जवाब हलका सा शफल किया और गेंद को लेक्स साइड पे भेजा भागे शाली की दुरघटना नहीं घटी सबर्दस गेंद बाजी का स्पेल एक और मेडन ओवर दबाव बल्ले बास उपर अचानक आई ये जोर से बरसा दियाने की प्लेयर दाटकिंग फ़र कावा आले बादल मंडरा रहे हैं बारिश आ सकते जी आ ही गई मैच में आप करनी होगी थोड़ी सी रुकावर्ट बारिश रुक गई गवर्श चले बारिश इतनी अचानक और इतनी जोर से आई कि जाने से पहले थोड़ा सा ओस चैसी नमी छोड़ गई है पिच पर लेकिन डखवर्थ लूइस से आज नहीं मिलेगी रिस्पाइट पूरे ओवर डालने बढ़ेंगे यह है दूसरा क्या अच्छी पहल कर पाएंगे बल्लेबास अटैक is the best form of defense और यही कर रही है फ्रील्डिंग यॉनिट सही ठिकाने पर गेन बल्लेबास खामोश हवा में थोड़ी तेज है फ्लिपर यह गेन है चकित बल्लेबास इस बॉल को रोकना मुश्किली नहीं नामुम्किन हमेरे दोसर तॉप स्पिन के वेरियेशन से तंग करना चाहते हैं बल्लेबास को अच्छा प्रयास करीबी मामला मिला भागे का साथ एक और बढ़िया गेन एक बार फिर रन नहीं तॉप सा गेंद को हवा में फ्लाइट दी है टॉप स्पिन का किया है इस्तमाद तिशाहिन गेंद बाजी वाइड का तौफा बल्लेबास टीम को हवा में तेज जरूर थी लेकिं मिला अतरिक उच्छाल यह है टॉप स्पिनर की खासपा सटीक लाइन सटीक लेंथ बल्लेबास दुविधा में सबका बढ़िया प्रदाशन फिल्डर यह 24 कैरेट खरा सोना है इस टॉप बोलर की यह है टॉप स्पिनर कप्तान ने मीडियम पेसर को गुलाया है अटैक पर समझ बूच के छुपा कर डाली यह स्लोर गेंड आज तो बहुत मेहनत मशक्कत करनी होगी बल्लेबास को क्योंकि रन आसानी से यह फिल्डर देगा नहीं पिल्डर ने जान जोग दिया इस गेंड को रोकने के लिए आज आसानी से रन मिलेंगे नहीं अच्छी रिवर स्विंग मिली इस गेंड पर अब यहां तो भागने की भी जरूरत नहीं है अंडरस्टैंडिंग तो अच्छी थी ही लेकिन उससे भी बहतर भागने की गति जान हलक में है नंबी डाई संपूर्ण समर पर जबरदस्ट अपील बल्ले बास भी असमंजस में अंपायर ने कहा आप सुरक्षित हैं नौट आउट करा दिया गेंड को हलके से धकेला है मिड्विकेट के रीजिन में सठीक लाइन सठीक लेंथ कठिन सवाल पर ले बास के पास नहीं था जवाब इस मौके को चौके में किया तबदील ओर गोगिया समाप ओर की समापती ना ओवर टू अनेक्स बोलर बोलिंग कप्तान ने ये डिसाइड किया है कि अब आकमन होगा मीडियम पेसर्स के द्वारा इसे कहते हैं बड़िया फील्डिंग बल्ले बास एक एक रन के लिए तरस रहे हैं बल्ले बास के मन में है थोड़ी सी शंका अभी भी है खामोश फील्डिंग यूनिट का बड़िया प्रदर्शन अगर जीतना है तो फिर इस मोमेंटम को चालू रखना पड़ा है चतुराई भरा मिश्रन गेंद बास को फिर नहीं मिला रूम खामोश वो हैं और स्कोर बोर्ड भी आज तो बहुत मेहनत मशक्कत करनी होगी बल्ले बास को क्योंकि रन आसानी से ये फील्डर देगा नहीं गेंद को हलके से धकेला है मिड विकेट के रीजन में हर डॉट गेंद के साथ प्रेशर बढ़ता हुआ ओवर की छटी गेंद लेकिन बटो रहा है चौक का एक और ओवर की समापती और समय है गोलिंग में चेंज का समय है स्पिन के इंट्रोडक्शन का शुरुआत कर रहे हैं और स्पिनर के साथ हवा में तेज जरूर थी लेकिन मिला अतरिक उच्छाल ये है टॉप स्पिनर की सूझ बूझ के बगड़ा इस गेंद को फील्डर ने बल्ले बास को थोड़ा क्रैंप किया एक और डॉट बॉल गेंद बास की बास गेंद को हवा में फ्लाइट दी है तॉप स्पिन का किया है इस्तमार वाड़ डिलिवरी चतुराई से की है गेंद बाजी बल्ले बास को रखा है खामोश एक और डॉट गेंद तॉप स्पिन के वेरियेशन से तंग करना चाहते हैं बल्ले बास को अच्छा प्रयास द इस बार बड़े शॉट का प्रयास तॉप बोलर की ये है टॉप स्पिन बड़िया फील्डिंग बल्ले बास के पास रन लेने का मौका नहीं आखरी गेंद को डॉट खेल कर खुश तो नहीं होंगे बल्ले बास स्पिनर अपनी शुरुवात कर रहे हैं स्पेल की लेकिन आफ साइड पर वैसा ही जमावडा जैसा पहले था हवा में तेज जरूर थी लेकिन मिला अतरिक उच्छाल ये है टॉप स्पिनर की खासबाद पांचों उंगलिया मिलके बन जाती है मुठी और यही काम कर रही है ये टीम मुठभेड के लिए है तैयार फील्डिंग में है पूरे जाबास बढ़िया गेंद को आसा गेंद को हवा में फ्लाइट दी है टॉप स्पिन का किया है इस्तमाद सबका बढ़िया प्रोदर्शन फील्डर ये 24 कैरेट खरा सोना है एक और डॉट गेंद अब दबाव बढ़ता हुआ बल्ले बाजी की टीम पर तॉप स्पिन के वेरियेशन से तंग करना चाहते हैं बल्ले फील्डर ने जान जोग दिया इस गेंद को रोकने के लिए आज आसानी से रन मिलेंगे नहीं हवा में तेज जरूर थी लेकिन मिला अत्रिक उच्छाल ये है टॉप स्पिनर की इसे कहते हैं बढ़िया फील्डिंग बल्ले बाज एक एक रन के लिए तरस रहे हैं प्रासा गेंद को हवा में फ्लाइट दी है टॉप स्पिन का किया है इस तमाल बीटन टॉप बोलर की ये है टॉप स्पिनर का बहतुरी निस्तमाल और गेंद को भेजा है हवाई यात्रा पर गेंद के नीचे आए और बहुत पीछे भेजा छे रंग के साथ ओवर किया समा और इस गेंद के साथ हुआ ओवर समा स्पिनर अपनी शुरुवात कर रहे हैं स्पेल की लेकिन ओफ साइड पर वैसा ही जमावड़ा जैसा पहले था आसा गेंद को हवा में फ्लाइट दी है टॉप स्पिन का किया है इस तमाद गेंद को हलके से धुकेला है मिड्विकेट के रीजन में बल्ले बास को थोड़ा क्रैंप किया एक और डॉट बॉल गेंद बास की हवा में तेज जरूर थी लेकिन मिला अतरिक उच्छाल ये है टॉप स्पिनर की खास बाद हो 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 क्या गेंद है ये सठीक लाइन सठीक लेंद कठिन सवाल बल्ले बास के पास नहीं था जवाब तॉप स्पिन के वेरियेशन से तंग करना चाहिए अटैक इस बेस्ट फॉर्म अफ डिफेंस और यही कर रही है फिल्डिंग योनिट एक और बढ़िया गेंद एक बार फिर रन नहीं इस टॉप बोलर की ये है टॉप स्पिन बढ़िया लेंद पर बढ़िया गेंद हर डॉट गेंद के साथ प्रेशर बढ़ता हुआ हवा में तेज जरूर थी लेकिन मिला अत्रिक उच्छाल ये है टॉप स्पिनर की खासबाद बल्ला जोर से घुमाया लेकिन संपर्क नहीं भाग गया बल्लेबाज के साथ तफ स्पिन के वेरियेशन से तंग करना चाहते हैं बल्लेबाज को अच्छा प्रेयास बल्लेबाज पूरी तरह से हुआ बेजुबान इस ओवर की खामोशी की गूंज बहुत आफ साइट पे अभी भी फील्डर्स का जमावड़ा है स्पिनर के हाथ में है गेंद कि अब्र गेंद को हवा में फ्लाइट दी है टॉक्स पिंठा किया है इस तरह में यह गेंद गई गई है स्टैंस के पार बहुत दूर छे रन कमाल का शॉट पहले गियर से सीधा छटे गियर में छे इस टॉप बोलर की यह है टॉप स्पिन फील्डिंग यूनिट का बढ़िया प्रदर्शन अगर जीतना है तो फिर इस मोमेंटम को चालू रखना पड़ेगा हवा में तेज जरूर थी लेकिन मिला अतरिक उच्छाल यह है टॉप स्पिनर की खासपा इस गेंद को तारे में कर दिया है तब्दील ग्राविटेशनल फोर्स मिल गया है छे शोकिंग इंपाक्ट रॉकिंग आउटकम छे रन मिलेंगे यहां पर टॉप स्पिन के वेरियेशन से तंग करना चाहते हैं बल्ले बाज को अच्छा प्रयास वंडरफुल स्पिल चतुराई भरा मिश्रन गेंद बाज को फिर नहीं मिला रूम खामोश वो हैं और स्कोर बोर्ड भी उस टॉप बोलर की यह है टॉप स्पिन दर्श गोगो किया फील्डर में तब्दील इस शॉट ने लूटी वह वाई यह शॉट अगर मैंने लगाया होता तो मैं बहुत ही गौर्वानवित होता प्रसा गेंद को हवा में फ्लाइट दी है टॉप स्पिन का किया है इस्तमार एक और खराब गेंद दिशाहीन गेंद वाइड का इशारा अंपायर का नीचे की तरफ रही है गेंद चतुराई वाली बोलिंग गेंदबास की स्मैक फूपसूरत टाइमिंग जबर्दस शॉट इस छट्के की गूंज बहुत देर तक सुनाई देगी गेंद बास को आखरी गेंद छे रहा है ये बात तो तैह है कि आज गेंद बास पैविलियन मुस्कुराते हुए जाएंगे ये बरावरी का मुकाबला नजर आता है तोटल बहुत बढ़ा तो नहीं है लेकि इतना छोटा भी नहीं कि आसानी से चेस हो जाए तो देखने लायक हो फ्रीज पर आए है नहीं बंद बास उमीद यही है कि टीम प्लान के साथ वो जुड़े रहेंगे और अपने पेस और अग्रेशन के लिए जाने जाते हैं ये गेंद बास लेकिन क्या आज विकेट चटका सकते हैं जबरदस शॉट के साथ एक करारी शुरुआत पहली गेंद पहला चौका स्मैक जबरदस शॉट डाउन दा ग्राउंड डे कर जाएगा चौका दो से तीम भले दो तो मिल चुके क्या मिलेगा तीसरी गेंद पह एक और चौका और यहां हो रही है चौको की बरसा सबका बढ़िया प्रदाशन फील्डर यह 24 कैरेट खरा सोना है सटी गेंद डॉट गेंद इसा लगता है चार का पहाड़ा पढ़ रहे हैं चौके के साथ ओवर समा बहुत ही महंगा ओवर और गेंद बाज निराश अब यह क्या मीडियम पेसर फटा फट विकेट चटका पाएगा यह होगी देखने लाइग बाज गेंद पे तो मानने का प्रयास ही नहीं किया था शरीर का निशाना साधा सबलता भी मिले सही ठिकाने पर गेंद बल्ले बास खामोश अब यहां तो भागने की भी जरूरत नहीं है फिल्डर ने जान जोग दिया इस गेंद को रोखने के लिए आज आसानी से रन मिलेंगे नहीं मिड्विकेट पे खड़े फिल्डर के तरफ सीधा मारा ड्राइव रन नहीं मिलेगा एक और नो बॉल यह एक्स्ट्रास बाद में बहुत महेंगे पड़ेंगे इस टीम को अच्छा मौका है बल्ले बाजी यूनिट के लिए कुछ रन बटोरने का स्माश्ट चाबू कॉपी बुक छेरा गेंद बास के छक्के छुड़ा दिये छक्का जड़ दिया बल्ले बाजी टीम के लिए एक बढ़िया होगा समय है स्पिन के इंट्रोड़क्शन का शुरुवात कर रहे हैं और स्पिनर के साथ पिक्चर परफेक्ट शॉप बोलर का नुकसान बल्ले बास का फाइदा अमपायर ने सिंगनल की है फ्री हिट कमाल का शॉर्ट और क्या थी खूबसूरत ये डाइमें ये इदवास को छकायाच छस्ता लगाया प्रफेक्ट शॉपल्यस्त्य विच्चर परफेक्ट शॉप वर्तॉ गेंदबाजी में ज़्यादा धार नजर आ नहीं रही अगर टीम को वापसी कर रही है तो कुछ बदलना होगा चार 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 है ट्रिक और फोर्स अच्छे रिदम को प्राप्त ही नहीं कर पा रहे है इस स्पेल में गेंदबाज ना लाइन पर कंट्रोल ना लेंथ पर नियंत्रन ये था आमंत्रन पिटाई गेलिया और इस चौके के साथ पहुँच गए पचास के पार जबरदस्त पारी कप्तान ने मीडियम पेसर को बुलाया है अटैक पर बढ़िया फुटवर्क कलाईयों की कलाकारी फ्लिक हाँ और ना में टाइम बेस्ट नहीं किया बढ़िया रानिंग बिट्वीन दे विकेट्स फील्डर के सर की उपर से लगाया शौट बटोर लिया है चार बूम इस बॉल को रोकना मुश्किली नहीं ना मुंकिन है मेरे दोस्त तर्शकों को भी ऐसास हो गया है कि शायद चौकों की हैट्रिक देखने को मिलेगी पोशिश तो भरसक की है गेंदबाज ने लेकिन बल्लेबाज के सामने एक नहीं चल रही चौकों की जड़ी लगा दी यहाँ पर हवा में है शौट फील्डरों को छोड़ो दर्शकों को भी नहीं लगेगी हवा स्टेडियम के बाहर छेरन या गमाल का शौट है यह शुरुआत तो अच्छी थी लेकिन हुआ एक अबरप्ट एंड बढ़िया पकड़ा कैच और इस इनिंग की पहली विकेट गेंदबाज के ना विस खोट अखबारी यहां होती है फिनिश इनको सिरफ अपना रोल अदा करना है कैते हम स्लोव एं स्टेड़ी विंस दर रेस कप्तान ने गेंद दी है और स्पिनर को विकेट की है मंच्छा क्या उस पे खरे उतरेंगे गेंदबाज उची दूर गई है रोकेट की तरह विस बाल को रोकना मुश्किली नहीं ना मुमकिन है मेरे दोस्ट कहने को तो छे रन है लेकिन लंबाई देखे शॉट की तो मिलने चाहिए साथ या दस वाव क्या ड्राइव है ये महीन सीदी दरार उसमें से बटो लिये हैं पूरे चाहिए रोकेट की स्पीड से गई है गेंद ये फेंस तक गेंद की रिप्लेस्मेंट मंगवानी पड़ेगी आसानी से मिलने वाली है नहीं मॉंस्ट्रा सिक्स आउट का इशारा अंपायर की तरफ से और सेलिब्रेशन्स पाक्समन को बिल्कुल सहमती नहीं है अंपायर के इस डिसीजन से तो चल पड़े हैं तीसरे अंपायर की तरफ अब ये चुनौती दे रहे हैं अंपायर के डिसीजन के गेंदबास की चतुराई, बल्लेबास की शामताई, प्लेग बिफोर दविकेट्स अब इन्हें सिरफ अपने बेसिक्स के साथ जुड़े रहना है अगर नीव मजबूत होगी तो इमारत बड़ी खड़ी हो सकती है अपने पेस और अग्रेशन के लिए जाने जाते हैं ये गेंदबास, लेकिन क्या आज विकेट्ट चटका सकते हैं मैदान पर नए हैं जनाब ये पेविलियन से सेट होकर आए हैं चौके से शुरुआ वैक ये गेंद गई है दूर को सो दूर दे कर जाएगी छेरान कितना भी बड़ा मैदान क्यों ना हो इस शॉट पे तो छे मिलेंगे मैसिव है छे नहीं आठ नहीं दस रंग दीजिए इस शॉट को इतनी दूर गई बल्ला घूमा स्टेडियम जूमा टीम ने काटे का मुकाबला कमाल की जीत जीत के साथ चल पड़ा है इस टीम का आगे की तरफ कारवा झालर भबागे झाल झाल